जय हिंद दोस्तों, मैं मंगेश पवार, Pawar Military Academy के YouTube Channel पर आप सभी का स्वागत करता हूं। जी हां दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आप फौजी बनोगे या नहीं, और साथ ही साथ हम जीके और जीएस के सुपर 30 क्वेश्चन देखने वाले हैं दोस्तों, क्योंकि बहुत से बंदों की अब आने वाले 25 जुलाई को आर्मी की एग्ज़ाम है दोस्तों। इसी को मध्य इसी को ध्यान में रखते हुए हमने जीके के सुपर 30 क्वेश्चन की सीरीज़ स्टार्ट की है दोस्तों। तो आप इस सीरीज़ पूरी देखना दोस्तों, ताकि आपका भी आने वाली सेना भर्ती में 100% सिलेक्शन हो जाए। ठीक है, जैसा कि दोस्तों इस वीडियो के माध्यम से ही आपको पता चलेगा कि आप सेना में जाने के लिए कितने इच्छुक हैं। ठीक है, जैसा कि अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं दोस्तों, तो मैं आपको बता दूँ कि आप सेना में जाने के लिए बहुत ही इच्छुक है दोस्तों, और आपको सच में आप पढ़कर ही सेना में जाना चाहते हो, किसी और अन्य माध्यम से सेना में जाओगे तो ठगे जाओगे दोस्तों, क्योंकि पढ़ाई एकमात्र विकल्प है सेना में जाने का। ठीक है, अगर आप इस वीडियो को आधा देखते हैं दोस्तों, तो मैं आपको बताऊं कि आपके अंदर सेना में जाने की इच्छा तो है, लेकिन आपको मेहनत करने की ताकत आपके अंदर नहीं दोस्तों। आपको लगता है कि हम फौजी बने, लेकिन जो फौजी बनने के लिए जो मेहनत चाहिए वो करने की ताकत आपके अंदर नहीं। ये अगर आप वीडियो को आधा देखोगे तो इससे ये समझ आता है, और अगर आप इस वीडियो को नहीं देखोगे तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि आपके अंदर फौजी बनने का जो ख्वाब आप देखते हो वो आप पूरा कभी नहीं कर पाओगे, क्योंकि ये क्वेश्चन दोस्तों पिछली एग्ज़ाम में पूछे गए क्वेश्चन है दोस्तों, और आर्मी में बार-बार वही क्वेश्चन ज़्यादातर पूछे जाते हैं। इन क्वेश्चन से आपको ये पता लगेगा कि आर्मी की लेवल क्या है, किस लेवल के क्वेश्चन पूछे जाते हैं और हम कहाँ पढ़े, कैसा पढ़े। हम दोस्तों यह हाई लेवल का पढ़ाते हैं, जिससे कि आपका फौजी होने का जो ख्वाब है वो पूरा हो जाता है। ठीक है, तो आप डिसाइड कर लो कि आपको फौजी होना है या नहीं। अगर आपको फौजी बनना है तो इस वीडियो को पूरा देखिए और चैनल को Subscribe कर दीजिए। तो चलो पहले चैनल को जल्दी से जल्दी Subscribe कर दीजिए दोस्तों। जैसा कि हम इसमें देखते हैं, हमारा पहला क्वेश्चन है दोस्तों, बनारस। मैं दोस्तों इसमें हम पहले सामान्य ज्ञान के 15 क्वेश्चन देखेंगे। इस सामान्य ज्ञान के 15 क्वेश्चन हम मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ गया है दोस्तों, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? जल्दी से इसका जवाब बताओ दोस्तों, क्या होगा इसका जवाब दोस्तों? बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना दोस्तों मदन मोहन मालवीय ने की थी दोस्तों। किसने की थी? मदन मोहन मालवीय। ठीक है दोस्तों, इसी के साथ दूसरा क्वेश्चन आपके दूसरा क्वेश्चन दोस्तों, भारत में शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो जल्दी से इसका जवाब दो दोस्तों, भारत में शहीद दिवस कब मनाया जाता है? तो मैं आपको बताऊं दोस्तों, 30 जनवरी को भारत में शहीद दिवस मनाया जाता है दोस्तों। कब? 30 जनवरी को, ठीक है। एक क्वेश्चन अच्छी तरह से देख लो दोस्तों, इनके याद कर लो और आने वाली सेना भर्ती में आपका 100% सिलेक्शन होगा दोस्तों, अगर आप ये वीडियो को पूरा देखोगे और इन प्रश्नों को अच्छी तरह से पढ़ोगे, याद करोगे तो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारतीय थल सेना में कितनी कमानें हैं? तो जल्दी से जल्दी इसका जवाब दो दोस्तों कि भारतीय थल सेना में कितनी कमाने हैं। तो आपको बता दूं दोस्तों, भारतीय थल सेना में 7 कमाने हैं दोस्तों। कितनी कमाने हैं? 7 कमाने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, इंडिया इंडिया गेट किस शहर में स्थित है? तो जल्दी से जल्दी इसका जवाब बताओ दोस्तों, इंडिया गेट किस शहर में स्थित है? ठीक है, इंडिया गेट दोस्तों दिल्ली में स्थित है। कहाँ पर स्थित है? दिल्ली में। और गेट ऑफ इंडिया मुंबई में, ठीक है दोस्तों, ये याद रख लो क्योंकि आप कंफ्यूज होते हो बहुत ही इन प्रश्नों में। इंडिया गेट दिल्ली और गेट ऑफ इंडिया मुंबई, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस कानून के विरोध में महात्मा गांधी ने 1930 में दांडी मार्च किया था? उपभोक्ता कानून, नमक कानून, भू राजस्व कानून या धर्म कानून? तो जल्दी से इसका जवाब दो दोस्तों। इसका सही जवाब होगा दोस्तों नमक कानून। सही जवाब होगा दोस्तों इसका नमक कानून। नमक कानून के विरोध में महात्मा गांधी ने 1930 में दांडी मार्च किया था दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसा कि आप देखते देख सकते हो दोस्तों, महाभारत ग्रंथ किसने लिखी थी? जल्दी से जल्दी इसका जवाब दो दोस्तों, महाभारत ग्रंथ किसने लिखी थी? ठीक है, वेदव्यास, पतंजलि, तुलसीदास या कालिदास दोस्तों। तो आपको बता दूं दोस्तों, महाभारत ग्रंथ वेदव्यास ने लिखी थी दोस्तों। किसने लिखी थी? वेदव्यास ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, भारत के संविधान में अनुच्छेद 17 में किसका प्रावधान है? अस्पृश्यता को हटाना, कानून के प्रति बराबरी, सहकारी रोजगार के संबंध में बराबरी या जातिवाद को मिटाना। तो जल्दी से जल्दी इसका सही जवाब दीजिए दोस्तों, क्या होगा जल्दी बताओ दोस्तों। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों अस्पृश्यता को हटाना, ऑप्शन नंबर ए सही होगा दोस्तों, ठीक है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो तो मेरे चैनल को प्लीज़ और प्लीज़ सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कर दो। पहले सब्सक्राइब कर दीजिए दोस्तों और बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर दीजिए।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अक्षरधाम मंदिर किस राज्य में स्थित है? अक्षरधाम मंदिर किस राज्य में स्थित है? आंध्र प्रदेश, गुजरात, हरियाणा या तमिलनाडु? तो जल्दी से इसका जवाब दो दोस्तों। अक्षरधाम मंदिर गुजरात में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? गुजरात में। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राणा प्रताप सागर परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है दोस्तों? हरियाणा, कर्नाटक, राजस्थान या गुजरात? तो जल्दी से इसका जवाब दीजिए दोस्तों। राणा प्रताप सागर परमाणु ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में स्थित है दोस्तों? ये राजस्थान में स्थित है दोस्तों। कहाँ पर स्थित है? राजस्थान में। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने दोस्तों, भारत के किस खिलाड़ी को फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है? भारत के किस खिलाड़ी को फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है? अजीत पाल सिंह, प्रगट सिंह, संदीप सिंह या मिल्खा सिंह? तो दोस्तों आप तो फौज की तैयारी करते हो, आपको तो इस क्वेश्चन का आंसर ज़रूर पता होगा दोस्तों। क्या इसका सही जवाब है दोस्तों? भारत के किस खिलाड़ी को फ्लाइंग सिख के नाम से जाना जाता है? तो वो है हमारे मिल्खा सिंह। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा देश लैंड ऑफ थाउजेंड लेक्स कहलाता है दोस्तों? Land of thousand lakes, Iceland, Scotland, Finland, name of this, a none of this. ठीक है दोस्तों, तो जल्दी से इसका सही जवाब दो। तो इसका सही जवाब है दोस्तों फिनलैंड। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ गया है, संविधान के किस अनुच्छेद में बताया गया है कि भारत की सरकारी भाषा हिंदी है तथा इसकी लिपि देवनागरी है? अनुच्छेद 348, अनुच्छेद 335, अनुच्छेद 343, अनुच्छेद 345। तो जल्दी से इसका सही जवाब दो दोस्तों। इसका सही जवाब है दोस्तों अनुच्छेद 343 में बताया गया है दोस्तों। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मुगल वंश का अंतिम शासक कौन था? बहादुर शाह जफर, अकबर, जहांगीर या बाबर? तो जल्दी से इसका सही जवाब बताओ दोस्तों। तो मुगल वंश का अंतिम शासक कौन होगा? बहादुर शाह जफर दोस्तों। बहादुर शाह जफर द्वितीय था दोस्तों, लेकिन अब इसमें यानी एग्जाम क्वेश्चन पेपर में बहादुर शाह जफर दिया गया था, इसलिए इसका सही जवाब बहादुर शाह जफर ही होगा। ठीक है दोस्तों, अगर ऑप्शन में बहादुर शाह जफर द्वितीय आता है तो वही ऑप्शन के लिए वही सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, महर्षि दयानंद सरस्वती एक महान हिंदू धार्मिक विद्वान, सुधारक और डैश डैश के संस्थापक थे। Brahmo Samaj, Arya Samaj, Ramakrishna Mission, Theosophical Society. तो आपको मैं बता दूं दोस्तों, इसका सही जवाब होगा आर्य समाज दोस्तों। क्या होगा इसका सही जवाब? आर्य समाज। अठारह सौ सत्तासी में इसने आर्य समाज की स्थापना की थी दोस्तों, और इन्होंने वेदों की ओर लौटो कहा था दोस्तों, और इनका सत्यार्थ प्रकाश की रचना भी इन्होंने ही की थी दोस्तों, महर्षि दयानंद सरस्वती ने। तो ये आप याद रख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? पाकिस्तान के प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे? मोहम्मद अली जिन्ना, लियाकत अली खान, जियाउल हक, अब्दुल गफ्फार खान। तो आपको बता दूं दोस्तों कि पाकिस्तान के प्रथम प्र, प्रथम प्रधानमंत्री दोस्तों लियाकत अली खान थे दोस्तों, लियाकत अली खान। तो यहाँ पर हमारे जीके के जो सामान्य ज्ञान के पंद्रह क्वेश्चन है वो पूरे हो चुके हैं। अब हम सामान्य विज्ञान के बाकी के पंद्रह क्वेश्चन देखेंगे दोस्तों। तो हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन आ चुका है, संतरे में विटामिन डैश डैश प्रचुर मात्रा में पाया जाता है दोस्तों। Vitamin C, vitamin B, vitamin D या विटामिन ए। तो जल्दी से इसका आंसर दो दोस्तों। तो संतरे में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेड पेंसिल बनाने में प्रयोग होने वाला पदार्थ कौन सा है? कार्बन, कोयला, अभ्रक या ग्रेफाइट। तो जल्दी से इसका सही जवाब दीजिए दोस्तों। इसका सही जवाब होगा लेड पेंसिल बनाने में ग्रेफाइट का ग्रेफाइट यूज़ किया जाता है दोस्तों। जो लेड पेंसिल हम बनाते हैं उसमें जो पदार्थ यूज़ करते हैं दोस्तों वो ग्रेफाइट है दोस्तों। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पीतल में डैश डैश शामिल है। कॉपर और जिंक, कॉपर और निकल, कॉपर और सिल्वर, कॉपर और टिन। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों कॉपर और जिंक। ऑप्शन नंबर ए सही जवाब होगा दोस्तों। पीतल में कॉपर और जिंक शामिल है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, बर्फ का गलनांक है जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, चालीस डिग्री सेंटीग्रेड, एक हज़ार डिग्री सेंटीग्रेड या पचास डिग्री सेंटीग्रेड। तो जल्दी से इसका सही जवाब दो दोस्तों। बर्फ का गलनांक है दोस्तों zero degree centigrade, option number A सही होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन, मेंडलीव की आवर्त सारणी किस पर आधारित है? परमाणु घेरा, परमाणु भार, परमाणु संख्या या परमाणु आयतन? तो जल्दी से <clears throat> जल्दी से इसका सही जवाब दो दोस्तों। इसका सही जवाब होगा दोस्तों मेंडलीव की आवर्त सारणी जो है दोस्तों वह जो परमाणु भार है दोस्तों, परमाणु भार पर आधारित है दोस्तों। किस पर आधारित है दोस्तों? परमाणु भार पर आधारित है दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से कौन बायोगैस का प्रमुख घटक है दोस्तों? नाइट्रोजन, मीथेन, हीलियम, ऑक्सीजन। तो आपको बता दूं दोस्तों इसका सही जवाब होगा दोस्तों निम्न में से कौन बायोगैस का प्रमुख घटक है दोस्तों? तो बायोगैस का बायोगैस का प्रमुख घटक दोस्तों मीथेन है। ऑप्शन नंबर बी सही होगा दोस्तों, जिसका रासायनिक सूत्र है दोस्तों सी एच फोर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, किस विटामिन से हड्डियों को मजबूती मिलती है दोस्तों? Vitamin A, vitamin B, vitamin C या विटामिन डी? जल्दी से इसका जवाब दो दोस्तों, आपको तो ये पता ही होगा अच्छी तरह से कि विटामिन डी की डी की वजह से हमारी हड्डियां मजबूत होती है दोस्तों। विटामिन डी की वजह से हमारी हड्डियां मजबूत होती है दोस्तों। और ये विटामिन डी हमें उगते हुए यानी जो सुबह में सूरज उगता है दोस्तों उससे हमें विटामिन डी मिलता है दोस्तों, जिससे कि हमारी हड्डियां बहुत ही मजबूत होती है। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन, हास्य गैस का रासायनिक सूत्र है। हास्य गैस का रासायनिक सूत्र N two O, N O, N O दोस्तों, नन ऑफ दिस। तो इसमें बी और सी ऑप्शन में तो एक ही यानी एक ही आ गया है दोस्तों। तो इसका सही जवाब होगा दोस्तों हास्य गैस का जो रासायनिक सूत्र है वो है दोस्तों option number A N two O दोस्तों। हास्य गैस का रासायनिक सूत्र एन टू ओ दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से सबसे भारी किरण कौन सी है दोस्तों? अल्फा किरण, एक्स किरण, गामा किरण या बीटा किरण? ठीक है, तो जल्दी से इसका सही जवाब दो दोस्तों। निम्न में से सबसे भारी किरण कौन सी है? तो गामा किरण दोस्तों सबसे भारी रहती है। ऑप्शन नंबर सी गामा किरण सही जवाब है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसा कि आप देख सकते हो, रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन किस जटिल प्रोटीन से संपन्न होता है दोस्तों? रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन किस जटिल प्रोटीन से संपन्न होता है? चांदी, तांबा, लोहा या सोना? तो जल्दी से इसका सही सही जवाब दो दोस्तों।
तो रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन दोस्तों लोहा के, लोहा जो आयरन है दोस्तों ये ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है। रक्त में उपस्थित हीमोग्लोबिन किस जटिल प्रोटीन से संपन्न होता है दोस्तों? तो वो है लोहा यानी आयरन दोस्तों। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, बीसीजी टीके का उपयोग डैश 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 की रोकथाम के लिए किया जाता है दोस्तों। Option number A typhoid, B dengue, C plague या डी तपेदिक। तो दोस्तों इसका जल्दी से सही जवाब दो दोस्तों। इसका सही जवाब होगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी तपेदिक। ठीक है दोस्तों, टीबी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी गैस उत्कृष्ट गैस नहीं है? नियॉन, आर्गन, ऑक्सीजन या हीलियम दोस्तों। तो जल्दी से इसका सही जवाब दो दोस्तों। तो आपको बता दूं दोस्तों मैं निम्न में से कौन सी गैस उत्कृष्ट गैस नहीं है दोस्तों? तो ऑप्शन नंबर सी ऑक्सीजन दोस्तों। Option, option number C oxygen सही जवाब होगा दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी धातु को लोहे के साथ प्रयोग करने से स्टेनलेस स्टील बनता है दोस्तों? तांबा, क्रोमियम, एल्यूमिनियम, टिन। तो जल्दी से इसका जवाब दो दोस्तों। इसका सही जवाब होगा दोस्तों क्रोमियम। सही जवाब होगा दोस्तों इसका क्रोमियम। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही हो दोस्तों तो प्लीज़ और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए दोस्तों। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आकाशीय पिंडों को देखने के लिए कौन सा यंत्र प्रयोग में लाया जाता है? माइक्रोस्कोप, वायुस्कोप, पेरिस्कोप या टेलीस्कोप? तो आपको बता दूं दोस्तों इसका सही जवाब होगा टेलीस्कोप दोस्तों। ऑप्शन नंबर डी सही है दोस्तों। और हमारा लास्ट क्वेश्चन, मनुष्य के शरीर के किस अंग में रक्त को शुद्ध किया जाता है दोस्तों? हृदय, फेफड़े, आंत या गुर्दे? तो सही जवाब होगा दोस्तों हमारा जो गुर्दे है दोस्तों यानी किडनी, ये सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आपको मैंने जो सुपर थर्टी हमारी सीरीज शुरू है, इस सीरीज के मैंने आपको थर्टी क्वेश्चन, जीके के पंद्रह क्वेश्चन और जीएस के पंद्रह क्वेश्चन करवा दिए दोस्तों। अगर आपको मैंने मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो दोस्तों तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो कीजिए ताकि आने वाले हर सेना भर्ती के जो भी अपडेट, जो भी क्वेश्चन पेपर होंगे दोस्तों, और मैं आपको सॉल्व कर कर दिखाऊंगा इस पर ही। तो आज के लिए जय हिंद।